दोस्तों आज हम रिव्यू करेंगे 2005 में रिलीज हुई एक म्यूजिकल रोमेंटिक ड्रामा मूवी का जिसका नाम है बेवफा और इस मूवी की लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं अनील कपूर, अक्षे कुमार, करीना कपूर, शुश्मीता सेन, मनोज बाचपाई, शमीता शेटी, कबीर बेदी और नफीस अली इसके इलावा इस फिल्म की कहानी लिखी है रॉबिन भट ने, और इस फिल्म को डारेक किया है धरमेश दर्शन ने, और इस फिल्म के प्रेडियूसर है बोनी कपूर अब बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो इस कहानी की शुरुवात होती है अंजली वर्मा यानि करीना कपूर से जो राजा नाम के एक स्ट्रगलिंग म्यूजीशन यानि अक्षे कुमार को चाती है मगर कहानी अपना असल लुख तो तब लेती है जब अंजली की बड़ी बहन आरती वर्मा यानि सुश्मीता सेन तुइंस बच्चियों को जनम देते समय अपनी जान खो बैठती है और फिर अंजली के माबाप यानि कबीर बेदी और नफीसा अली अंजली को कुर्बानी देने का कहते हैं के वो अपनी बहन के शोहर अदितिया यानि अनील कपूर से ही शादी कर ले और फिर अंजली अपनी बहन के प्यार में इस रिश्टे के लिए हां कर देती है अब इसके आगे फिल्म की कहानी क्या रहती है ये जानने के लिए आप लोग ये फिल्म देख सकते हैं अग बात करें इस फिल्म की डारेक्शन के बारे में तो डारेक्टर धरमेश दर्शन ने इस फिल्म में करेक्टर्स को काफी अच्छे से हैंडिल किया है मगर स्टोरी नेरेशन में हमें काफी लेगिंग नज़र आती है जिसे बैतर किया जा सकता था और स्क्रीम प्ले राइटिंग की बात करें तो फिल्म का फर्स्ट हाफ हमें ड्रैक होता नजर आता है जबके सेकंड हाफ में फिल्म अपना पिक अप लेती है और सही ट्रैक पे आके आडियंस को एंड तक इंगेज रखती है इसके इलावा फिल्म के डायलॉग्स भी काफी यूनीक और वेल रिटिन है और बात करें म्यूजिक की तो इस फिल्म का साउंट ट्रैक अपने आप में ही आइकॉनिक है जो इस फिल्म का एक प्लस पॉइंट भी थाबित होता है खास तोर पे सौंग मेरा दिल जिस दिल पे फिदा है तो अपने वक्त का काफी मशूर गाना है जिसे आडियंस ने बहुत पसंद किया था अब बात करें एक्टिंग पर्फॉर्मिस की तो अक्षे कुमार इस फिल्म में तीन से चार टाइप के यूनीक गेट अप में नज़र आए जहां उनके सब ही लुक्स वाकई में देखने लाइक हैं और पर्फॉर्मिस वाइस भी अक्षे कुमार इस फिल्म में काफी इंप्रेसिफ नज़र आए इसके इलावा अनील कपूर ने भी काफी सेंसिबल और नेच्रल पर्फॉर्मिस दी और मनोज बाचपाई की बात करें तो उन्होंने भी काफी इंट्रेस्टिंग वे में अपने किरदार को निभाया और इस तरह के शार्प कॉमिक रोल्स उन पे काफी सूट भी करते हैं इसके इलावा करीना कपूर और शुश्मीता सेंन के साथ साथ फिल्म की बाती कास्ट ने भी अपने अपने रोल्स में अच्छा काम किया है ओवरॉल देखा जाए तो बेवफा एक वन टाइम वाच रुमेंटिक मूवी है और ये मूवी मैं आप सब को रेकमेंड करूँगा आप सब भी एंटर्टेन्मेंट के लिए एक बार इस मूवी को देख सकते हैं